Hey there tech fam, welcome to another video of Tech Knowledge तो guys, आज की वीडियो में बात करने बाले हैं Nokia और Samsung के बारे में तो दोनों ही companies अपने नए smartphones के साथ आ रही है, Midranger है और Nokia आ रही है Nokia 6 के साथ जसमें Android होगा Windows के जगा, touchscreen smartphone है Nokia का और Samsung आ रही है अपने नए J7 Pro के साथ तो J7 Series काफी popular रही है इंडिया में और Nokia के लिए काफी ज़ादा hype है अभी इंडिया में तो दोनों ही phones के specifications को compare कर रहा हूं इस वीडियो में hands-on comparison नहीं होने वाले हैं तो चलिए आज की वीडियो के साथ start करते हैं तो सबसे पहले यहां पर बात करते हैं दो common चीजों के बारे में तो दोनों ही phones 7.9 mm थेक होने वाले हैं और दोनों ही phones आपको मिलेंगे dual sim capability के साथ तो यहीं पर बस यही दोनों चीज़े common हैं बाकी तो सारी चीज़े काफी different है इंड में तो सबसे पहले हम यहां पर बात कर लेते हैं इसके display की तो Nokia में आपको मिलता है IPS LCD Capacitive Touchscreen जो 5.5 inches की है screen to body ratio 70.7% है तो काफी अच्छा screen to body ratio है इसलिए इसके जो side wheels हैं वो काफी कम है resolution आपको full HD मिलता है 180 P का और 403 ppi की pixel density मिलेगी आपको screen में multi-touch है और Corning और Rilla Glass 3 के साथ आएगा और अगर यहां बात करें Samsung के बारे में तो Samsung में आपको मेलेगी Super AMOLED screen जो 5.5 inches की है Nokia 6 की तरह है लेकिन screen to body ratio improved है 73.3% का screen to body ratio मिलेगा Full HD screen है 180 into 1920 की और pixel density इसकी 2 pixels कम है यानि की 401 PPI तो multi-touch है obviously अगर हम इसके platform की बात करें तो Nokia Android 7.1.1 के साथ आएगा out of the box जो latest है और Samsung आएगा Android 7.0 के साथ तो यहां पर Nokia ने यह नोकिया यह क्लेम कर रहा है कि उसके Nokia 3,5 और 6 के अंदर तीनों ही phones के अंदर जो है timely security updates मिलते रहेंगे आपको और Samsung अगर अगर updates की बात करें तो Samsung के updates उसके flagship में भी इतनी जल्दी नहीं आते अब थोड़ा improve हो गया है लेकिन पहले तो नहीं आते थे तो Adreno 505 का GPU है इसमें और अगर हम Samsung की बात करें तो Exynos का 7870 Octa को processor मिलता है आपको इसमें जो 1.6 GHz की जिसकी clock speed है और इसमें भी आपको Cortex का A53 मिलेगा और अगर GPU की बात करें तो T830 MP2 मिलेगा तो processor जो है Qualcomm का 430 थोड़ा पुराना हो चुका है और इस range के हिसाब से 600 something series का आना चाहिए था यहां पे जो hand मिलता है वो Nokia को इसलिए मिलता है कि उसने यह claim किया है कि security updates regularly आते रहेंगे और Exynos के अगर बात करें तो Exynos के processors काफी अच्छे होते हैं सामसंग के अपने processors हैं अगर card slot की बात करें तो micro sg support करते हैं दोनों ही up to 256 GB आप इसमें बढ़ा सकते हैं internally आपको Nokia 6 जो है दो variants में मिलेगा 32 GB और 3 GB RAM के साथ और दूसरा variant जो होगा उसका 64 GB और 4 GB की RAM के साथ इसमें आपको internal storage सामसंग में 64 GB और 3 GB के RAM वाली ही मिलती है अगर cameras की बात करें तो primary camera Nokia में 16 megapixel का है जिसका aperture 2.0 का है अगर मैं बोलू तो low light के लिए अच्छा नहीं है उतना इसका camera at least on paper और अगर सामसंग के बारे में बात करें तो उसका primary बेशक megapixel उसमें कम है 13 megapixel का है लेकिन aperture उसमें आपको 1.7 का मिलेगा तो मतलब low light जादा better रहेगी Nokia से जैसा कि मैंने बग कहा कि hands-on तो मैंने अभी तक किसी का भी नहीं किया है लेकिन at least on paper अगर बात की जाए तो 1.7 बेटर है 2 से Nokia में आपको मिलेगी dual LED flash Samsung में आपको मिलेगी single LED flash secondary camera के यहां पर बात करें तो Nokia में आपको मेलेगा 8 megapixel का फिर से aperture 2.0 के साथ और Samsung में आपको मेलेगा 13 megapixel का front facing camera f1.9 के साथ अगर speakers के यहां पर बात करें तो सामसंग में आपको एक mono speaker मिलता है loud speaker है जो और यहां पर आपको मिल नोक्या में और निचे जो एक speaker होता है charging port के साथ वो तो आपको इसमें मिले गई तो दो speaker मिलेंगे speaker की quality में अगर बात की जाए तो stereo speaker always हर कोई prefer करता है तो यहां पर next अगर बात करें तो battery size की बात करते है ngonkyachten में आपको मिले की 3000 mAh की lithium ion battery और Samsung में आपको मिलेगी 3600 mAh की lithium-ion बाटरी दोनों ही non-removable है तो यहां पर भी Samsung के पास एक heavy hand है क्योंकि उसके पास 3600 mAh बाटरी है सारे specifications on paper है guys तो on paper comparison चल रहा है लेकिन जैसे ही यह devices officially launch होंगे obviously मैं चानल के लिए दोनों को ही order कर दूँगा तो please subscribe कीजिए चानल को अगर आपने इनकी hands on video भी देखनी है तो next यहां पर बात करते हैं sensors के बारे में तो दोनों में ही fingerprint sensor मिलेगा आपको जो front mounted है accelerometer मिलेगा, gyro sensor मिलेगा, proximity sensor मिलेगा और साथ में आपको compass की भी facility मिल जाएगी और यहां पर last हमारा point आजाता है color options तो Samsung में आपको as usual 2 basic colors का option मिलेगा एक black और एक gold तो Nokia में अगर आप 64 GB वाला variant opt करते हैं तो आपको इसमें 8 black color मिल जाएगा और और भी color options हैं जो 32 GB में available होंगे वो है matte black, tempered, blue, silver और copper So that's about it for this video यही थे specifications on paper अगर winner की बात करें तो Samsung J7 है लेकिन अब pricing की बात करें तो Samsung 21,000 का है Nokia है 15,000 का तो यहां पर price difference है 6,000 का और अगर हम comparison की बात करें तो वैसे यह J7 Max से compare किया जा सकता है तो J7 Max उतना worth it नहीं है phone 17, 18,000 का phone है वो भी तो उसे better आप G7 Pro लीजिए और J7 Pro Nokia 6 की बात करें तो अगर Nokia 64GB वाला 17,000 या 18,000 का भी आता है तब भी 3,000 सस्ता रहेगा वो Samsung से तो मेरे ख्याल से यहां पे अगर आप थोड़ा economical phone लेना चारें तो आप Nokia ले सकतें अगर आपके उतनी budget problem नहीं है तो आप Samsung भी ले सकते हैं लेकिन एक अपर हैंड हमेशा Nokia के पास उसके security updates को लेके रहेगा जो कंपनी ने क्लेम किया है regular updates आपको मिलते रहेंगे प्लस Nokia में आपको near stock Android experience मिलेगा So that's about it for this video I hope you guys liked it If you found it helpful please share this video with your friends and family and subscribe right now to the channel to join the tech fam and I shall see you guys in my next one till then enjoy your tech